दमन में स्कूली छात्रों के लिए कुवा कानूनी जागरुकता शिविर, बच्चों से जुड़े कानूनों एवं अधिकारों पर दी गई जानकारी। के नौवी एवं ग्यारवी कख्षा के तीन सो चितने चात्रों ने लिया। इशिविर में चात्रों को साइबर कानून, बच्चों से जुड़े अन्य कानून, बच्चों के अधिकार, सूचना तक्नीक से जुड़े कानूनों के विशे में विस्तृत जानकारी दी गई। जि पर प्रदेश के समाहरता जेपी अगरवाल, स्वास्त सचीव दॉक्टर के वाई सुल्तान, शैशन जज्ज, स्जी मारे, जिला कानूनी सेवा प्राथिकरण सचीव, एवं सिवल जज, सीनिय ड्विजन, स्पी पॉल, सिवल जज, जूनिय ड्विजन, सचीन गोटे, वकिल मंदल के सदस्य, ICPS विभाक की कर्मी समेट के अन्यों की उपस्ति रही यो शोनल के वी है, जिसको जेजम के बोटे हैं जो जो शेजम करोते हैं जो इस लीगल इवेश्कम्प रखा है हमारे स्कूल में हमारे बच्चे के लिए हमारे नाइज और लेवन्त शैनल के बच्चे वहाँ बाग ले रह हैं आज information दे रहे हैं बच्चे के लिए खास क्योंकि बच्चों स्मार्टफोन यूज़ कर रहे हैं, वाटसब पर हैं, फेस्बुक यूज़ कर रहे हैं, उनको इतना भी पता नहीं है कि you have to be 18 years to do this. और उनकी सजा जो है is very high if they go against the rules and regulations of the websites. information of child rights भी दे रहे हैं आज, बहुत इंपोर्टन है कि the children must know कि what are their rights today in society. आज अज जो बोल रहे हैं, cyber laws, information technology, child laws and child rights. there are around 300 students today participating in the program. benefits बहुत ही हाई है and I think यह benefits सब स्कूल और हर teacher को बताना चाहिए, जो students के लिए it would be very great advantage to them because when you do something and you do not know the reaction of it is very dangerous. और आज everyone targets children. जो भी information आज हमारे बच्चे को दे रहे है, it is very very informative और हम चाहते कि हर स्कूल जो दमन में है, हर क्लास के बच्चे को यह मालूम होना चाहिए because हर बच्चा आज कॉलिज के हो यह स्कूल के हो, स्मार्टफोन यूज करें and they are on social website.